ओके देन लास्ट वीडियो में बात की नेफरोटिक सिंड्रॉम की अब बात करते हैं नेफरोटिक सिंड्रॉम की तो जैसे हमने कुछ करेटरिस्टिक सिंट्रॉम्स देखे थे नेफरोटिक सिंड्रॉम की कि उसमें प्रोटिन यूरिया हो रहा है उसमें अडीमा हो रहा है उ why do those are hypertension on a team which we are one by one Next , अभर्र सींट्रोम और नफरितिक क्न तथे हैं वर उसके पैंतोन तो निल उसके सिम्टूम्स और निफ्रेंजिकर स्मॉभ से निफ्रोम के हैं in the kidneys, in the glomerulize, जिसके वजासे वहाँ पर inflammatory infiltrate की proliferation हो, वहाँ पर cells जाता से जाता divide करें, proliferate करें, hyperplasia हो, glomerulize की, you can say, blockage हो जिसके वजासे, अब ना तो वहाँ पर blood की profusion हो पार, ना ही वहाँ पर blood filter हो पार, त नंतिजे में क्या होगा, जब perfusion ही नहीं होगी तो filtration भी नहीं होगी और azotemia होगा राइट, renal retention होगा fluid का और azotemia होगा, अब जब renal retention होगा लग जाएगा, क्योंकि filter नहीं राफ fluid तो retention होगी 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 और जब ब्लड पहुंच है नहीं पार तो ischemia के वज़ा से अल्टरस्टरोन का रिलीज भी होगा, renal retention mechanism भी वहाँ पर activate होगा, तो हम इसमें यहीं बोलते हैं कि it is caused by inflammatory lesion of the glomerulaya, अब लीजिन मोसली हम यह देखते हैं कि कुछ autoimmune diseases में होती है, कुछ infectious diseases में होती है, कि disease होई, glomerulaya की वहाँ पर leukocyte की infiltration होई, वहाँ पर grow किये, proliferate किये, वहाँ पर उन्होंने एक तरह से glomerulaya को ब्लॉक कर दिया, वहाँ पर profusion प्रोपर नहीं होई, और oliguria, renal retention of fluid, hypertension यह symptom आगे, और filtration नहोंने इस एस्टोटीमिय की symptom आगे, और यही जो infiltrate है, यही जो prostration है cells की, यह फिर damage भी करती है, glomerulaya wall को, वहाँ के cells को, तो हमें सब ने फ् पर मैक्रोपी जामनेशन पर मैक्रोपी जामनेशन पर अर्बसी कास्ट के होती है, तो वही नों का अगर glomerular membrane damage होई है, तो जो आर्बसी जो फर एंपल, वह ग्लोमरलाइस से टिब्यूल मेंडर हो जाएंगे, अब टिब्यूल से प्रोपर शेप होती है, तो होता यह कि आर अर्बसी कास्ट ठीक है, और यह संद्रम है अगें किसका निफ्रिटिक सिंड्रॉम का, तो वह हमने देख लिया, तो इसमें फिर अगें डिफरेंट इग्जाम्पल्स दी है, तो हमने इसमें पर पोस्ट इंफेक्शिस ग्लोमरलो निफ्राटस में होता है, क्रिसेंटिक ग स्थेंटिक कि अगें, बुड़रिटिक सिंड्रम शिबंट फिर तो इतना ना एक क्युड ऑ स्का अच पर संप्कुनफन खनाली होता है, यह हमyt एक टो यह सकते हैं, यह सीघंब बुक्राइंका निफियों सकते हैं, तो इसे मी हमने एक इसने में पर इसी की लिप्राट को इसके बाद बहुत ज़ले ब्रेनल फंक्शन लाउस होना लग जाता है और आए बेदाग्जरस तो जो एक्जेंपल डिजीजेजेज है जो के यह कॉस करती है इसके निफिनिटी मैंने बताया कि आउटो इम्म्यून डिजीजेज होंगी तो आईजी ए नेफरोपेथी है एक तो इसके लावा पोस्तिन फेशिस ग्लोमेर निफराइटिस है जो बच्चों में होता है आईजी ए नेफरोपेथी होती है और मिनमल चेंग डिजीज खराम उसमें देखी थी निफ्रोटिक सिंड्रॉम में तो आल दीज आर दा इस्पानेशन का निफ्रोटिक सिंड्रॉम आइ होप के यह हेलफ़ लोग और आइ होप के वह आपको उसके जो डिफरेंट सिंटम सा उसकी डिजन भी समझ आ गी है